हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं? आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं mptet varg 1 का result 2023 आप सभी कैसे चेक कीजिएगा। इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप करके बिल्कुल ही आप सभी को डायरेक्ट लिंक से रिजल्ट चेक करना बताने वाले हैं, तो वीडियो के अंत तक बने रहिए। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप सभी को रिजल्ट चेक करने के लिए अपने मोबाइल फ़ोन में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर देना है। फिर सिंपली सर्च बार पर आना और वेबसाइट को कुछ इस प्रकार से टाइप करना, एग्जाम फिर स्पेस देना और टाइप करना है सरकारी, फिर स्पेस देना और टाइप करना है रिजल्ट डॉट इन्फो। बस इतना टाइप करने के बाद आपको सर्च कर देना है। यहाँ पर देख सकते हैं एग्जाम सरकारी रिजल्ट डॉट इन्फो का ऑफिशियली वेबसाइट आ चुका है। यहाँ से आप सभी वेबसाइट का लोगो भी देख सकते हैं। इस पर सिंपली क्लिक कर देना और वेबसाइट को ओपन करना है। यहाँ पर कुछ इस प्रकार से वेबसाइट ओपन हो चुकी है। स्क्रीन को स्क्रॉल करनी है और आनी है यहाँ पर न्यू अपडेट्स के सेक्शन में। यहाँ पर आने के बाद फर्स्ट अपडेट देखने को मिल जा रहा है mptet varg 1 result 2023। सिंपली इस अपडेट पे क्लिक करना है और इस अपडेट को ओपन कर देना है। तो फाइनली यहाँ पर कुछ इस प्रकार से अपडेट ओपन हो चुकी है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट का सेक्शन देखने को मिल रहा है, जिसमें इंपॉर्टेंट डेट दिया हुआ फाइनली देख सकते हैं। स्क्रीन को स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर रिजल्ट से रिलेटेड शॉर्ट में डिटेल देखने को मिल जा रही है, फाइनली देख सकते हैं। स्क्रीन को स्क्रॉल करना है और रिजल्ट को चेक करने के लिए आनी है डायरेक्ट इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में। यहाँ पर आने के बाद आपको शो कर रहा है चेक रिजल्ट। तो रिजल्ट को चेक करने के लिए इसके सामने सिंपली यहाँ पर क्लिक here का ऑप्शन देखने को मिल जा रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे क्लिक here पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर रिजल्ट को चेक करने के लिए कुछ नया इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जिसमें आपको रिजल्ट को चेक करने के लिए आपसे जो भी इंफॉर्मेशन मांगी जाएंगी, यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर या फिर आप सभी को रोल नंबर फिल करना है और डेट ऑफ बर्थ जिसमें day month and year fill करना है और इस आपको टेक कोड को फिल करके फाइनली आप सभी यहाँ से रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। सो फाइनली ये रही आप सभी को रिजल्ट को डायरेक्ट लिंक से चेक करने की प्रोसेस। बट अभी यहाँ पर रिजल्ट को रिलीज़ नहीं करा गया, इसीलिए यहाँ पर लिंक एक्टिवेशन का ऑप्शन शो करा है। जैसे रिलीज़ करा जाता है मात्र यहाँ पर क्लिक here का ऑप्शन शो करेगा। अगर हम बात करेंगे कब रिलीज़ हो जाएगा तो फाइनली आपके रिजल्ट जल्द ही रिलीज़ करे जाएंगे। यहाँ पर सितंबर के लास्ट वीक नहीं तो अक्टूबर के फर्स्ट वीक में रिलीज़ हो जाएंगे।